हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? तो शुरू करते हैं आज का एपिसोड। एपिसोड 25 आदित्य रॉय। अब तक, कहानी में अब तक हमने देखा कि हॉस्पिटल से निकलने के बाद जो अनजान आदमी थोड़ी देर पहले श्रेया से टकराया था, उसकी कार एक बड़ी सी बिल्डिंग के आगे आकर रुकती है, जो कि एक चौदह फ्लोर की कंपनी की बिल्डिंग लग रही थी। कार से उतरकर वो आदमी उस बिल्डिंग में एंटर करता है। उसी के साथ उसका असिस्टेंट और बॉडीगार्ड भी थे। बिल्डिंग में एंटर करते ही वहाँ पर काम करने वाले एम्प्लॉय उसे देखकर ग्रीट करते हैं। वो आदमी बस अपना सिर हिला देता है, अपनी प्राइवेट लिफ्ट में जाकर चौदह फ्लोर का बटन दबा देता है। लिफ्ट चौदह फ्लोर पर रुकने के बाद वो अपने केबिन में चला जाता है। मेहरा कॉरपोरेशन, श्रेया की मॉम अपने केबिन में कुछ डॉक्यूमेंट पढ़ रही थी। उसी वक्त उसकी असिस्टेंट प्रिया अंदर आती है और उनसे कुछ कहती है, जिसे सुनने के बाद उनके चेहरे पर परेशानी के भाव आ जाते हैं। वो जल्दी से अपने केबिन से निकल के कंपनी से बाहर निकलकर अपनी कार में बैठकर कहीं चली जाती है। अब आगे, रॉय इंडस्ट्री, अनजान आदमी जो थोड़ी देर पहले श्रेया से हॉस्पिटल में टकराया था, हॉस्पिटल से निकलने के बाद वो जिस बिल्डिंग में गया था वो और कोई नहीं, बल्कि रॉय इंडस्ट्री का सीईओ है। उसका नाम आदित्य रॉय है। रॉय इंडस्ट्री इंडिया में टॉप दो में है। सिंघानिया इंडस्ट्री के बाद इंडिया में सबसे बड़ी रॉय कॉरपोरेशन है। आदित्य रॉय हमेशा ही अपने चेहरे को मास्क के पीछे छुपा के रखता है, उसके पीछे भी एक वजह है। आदित्य रॉय दिखने में किसी हीरो से कम नहीं। काली आंखें, ब्राउन बाल, गोरा रंग, इनके लोग किसी बॉलीवुड के हीरो को भी पीछे छोड़ दे, पर शिव से कम हैंडसम है। आदित्य रॉय अपने केबिन में बैठकर एक फाइल पढ़ रहा था, तभी उसका असिस्टेंट अंदर आता है। आदित्य से कहता है, बॉस, हमारी यूएसए वाली ब्रांच में कुछ प्रॉब्लम आ रही है, कंपनी का डाटा वहां से लीक हो रहा है, ये सब कौन कर रहा है कुछ पता नहीं चल रहा है। अब आपको वहां पर जाना होगा, नहीं तो बहुत नुकसान होगा। उद्धरण चिन्ह डॉट। अपनी असिस्टेंट की बात सुनकर आदित्य रॉय बड़े ही सीरियस फेस के साथ उससे कहता है, ठीक है, यूएसए जाने की तैयारी करो, हम कल ही वहां जा रहे हैं, सबको इन्फॉर्म करो और मुझे हर एक जो शक के घेरे में है उसकी पूरी इन्फॉर्मेशन चाहिए। उद्धरण चिन्ह डॉट। उसका असिस्टेंट उसकी बात सुनकर कहता है, जी बॉस, सब हो जाएगा। असिस्टेंट के और कुछ बोलने से पहले ही आदित्य स्ट्रिक्ट स्टोन में कहता है, गलती की कोई गुंजाइश नहीं होनी चाहिए। असिस्टेंट के चेहरे पे पसीने की बूंद आ जाती है, वो जी बॉस के कर वहां से चला जाता है। आदित्य के केबिन के बाहर आकर वो एक राहत की सांस लेता है और खुद से ही कहता है, बच गया आज तो, नहीं तो पता नहीं सर का गुस्सा कहाँ पर फूटता। चल वरुण, लग जा काम पर। आदित्य रॉय के असिस्टेंट का नाम अरुण है। ये और आदित्य एक ही कॉलेज में पढ़ते थे। आदित्य और इसकी मुलाकात कॉलेज में ही हुई थी। दोनों बच्चे दोस्त हैं, पर ऑफिस में आदित्य सिर्फ इनका बॉस और ये आदित्य के असिस्टेंट। कोष्टक dot city hospital, Shreya Shiv के साथ लंच करती है। उसके बाद वो शिव को अपना ख्याल रखने को कहकर मेहरा विला चली जाती है। श्रेया के जाने के बाद शिव भी अपना डिस्चार्ज लेकर सिंघानिया विला चला जाता है।
मेहरा विला, श्रेया की कार मेहरा विला के सामने आकर रुकती है। वो कार से उतरकर विला के अंदर चली जाती है। तभी अचानक उसके आंखों के सामने कुछ सीन आ जाते हैं, जिसमें वो अपनी मॉम को देखती है। उसकी मॉम कार ड्राइविंग कर रही थी, उनके चेहरे पर परेशानी साफ नजर आ रही थी। वो बहुत ही घबराई हुई नजर आ रही थी। उनकी कार एक बड़े से घर आगे रुकती है। वो घर बाहर से दिखने में बहुत ही खूबसूरत लग रहा था, अंदर से तो और भी ज़्यादा खूबसूरत और मॉडर्न था। उस घर में रोज की ज़रूरत की सारी चीज़ें थी। श्रेया देखती है उसकी मॉम उस घर में एंटर होकर एक कमरे में चली जाती है, जहां पर एक आदमी बेड पर लेटा था। वो कमरा पूरा का पूरा हॉस्पिटल के रूम की तरह था। उस आदमी को ऑक्सीजन मास्क लगा हुआ था। उसकी कंडीशन बहुत ही सीरियस लग रही थी। श्रेया आगे अपनी मॉम की कुछ बातें सुन पाती या उस आदमी को देख पाती, उसके आगे से वो सीन अचानक गायब हो गया। श्रेया को अचानक अपने अंदर बहुत ही कमजोरी महसूस होने लगी। वो जल्दी से अपने रूम में जाके बेड पर लेट गई। लेटते ही वो गहरी नींद में सो गई। रात के नौ बजे शहर के बाहर के सुनसान जगह पर एक कार आकर रुकती है। उस कार से शिव बाहर निकलता है। उसके साथ उसका असिस्टेंट राघव और राहुल था, साथ में ही उसके बॉडीगार्ड भी। वो कार से निकल के सामने के विला में एंटर करते हैं। वो विला दिखने में एकदम साधारण था, पर अंदर से किसी लग्जरियस होटल से कम नहीं था। शिव, राहुल एंड राघव उस विला में एंटर करते हैं। उसके बाद वो लोग उस विला के के ग्राउंड फ्लोर पर बने एक रूम में चले जाते हैं। वो रूम दिखने में एकदम साधारण ही था। राघव उस रूम में मौजूद बेड को हिलाता है तो उस बेड के नीचे एक डोर दिखता है। राहुल उसको खींचता है तो वहां से नीचे जाने के लिए सीढ़ियां सामने आती है। वो लोग एक एक करके उस अंडरग्राउंड रूम में चले जाते हैं। उनके नीचे जाते ही वो रूम पहले जैसा हो जाता है। जो बेड थोड़ी देर पहले राघव ने सरकाया था वो वापस अपने असली जगह पर आ जाता है। क्रमश श्रेया को वो सब दृश्य क्या देखे, क्या उसे फ्यूचर में आगे क्या होने वाला है ये पहचानने की पावर मिली है या और कुछ। श्रेया की मॉम जिस आदमी से मिलने गई वो कौन है? शिव, राघव और राहुल अंडरग्राउंड में क्या करने गए हैं? जानने के लिए सुनिए आगे का एपिसोड। हेलो फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। आज का एपिसोड आपको कैसा लगा ये कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर आपको आज का एपिसोड अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना एंड चैनल को सब्सक्राइब भी करना ना भूलना। स्टोरी में आगे क्या होगा जानने के लिए देखिए स्टोरी का अगला एपिसोड।